तो दोस्तों इस वीडियो में S C C B C C और fcc यानी तीनों का संकुलन क्षमता इस वीडियो में हम आपको निकालने को बताएंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम आपको scc का संकुलन क्षमता निकाल के आपको हम दिखाते हैं। देखिए संकुलन क्षमता निकालने का एक सूत्र होता है कि संकुलन, संकुलन क्षमता बराबर संकुलन क्षमता या दक्षता, संकुलन क्षमता या दक्षता दोनों एक ही होता है, ठीक है। संकुलन क्षमता कहिए या दक्षता कहिए, तो संकुलन क्षमता या दक्षता बराबर एक सूत्र होता है, यहाँ पे लिख दे रहे हैं, सूत्र होता है परमाणु का आयतन भागा घन का आयतन गुने जेड गुना सौ परसेंट, ठीक है। तो देखिए यानी ये तीनों का संकुलन क्षमता निकालने का ये सूत्र है, यानी इसी सूत्र से हम तीनों का संकुलन क्षमता या दक्षता निकालेंगे, ठीक है। यानी ये सूत्र आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए कि संकुलन दक्षता या क्षमता इसी सूत्र से निकलता है। तो हम ये सबसे पहले हम scc का संकुलन क्षमता हम आपको निकाल कर दिखाते हैं। तो देखिए scc का संकुलन क्षमता निकालने से पहले आपको दो बात हमेशा याद रखना चाहिए। एक बात है कि जेड बराबर एक, यानी जब भी scc का संकुलन क्षमता निकालिएगा तो जेड बराबर एक होगा, यानी जेड बराबर एक रखिएगा और आर बराबर ए भागा टू, यानी आर बराबर ए भागा टू। तो देखिए यहाँ से हम ए का मान आराम से निकाल सकते हैं, ए बराबर टू आर हो जाएगा, यानी इसे तिरछा तिरछी हम गुना कर देंगे तो ए का मान नहीं कर जाएगा, ए बराबर टू आर। तो जब भी scc का संकुलन क्षमता निकालिएगा तो जेड बराबर एक रखिएगा, ए बराबर टू आर रखिएगा। तो देखिए परमाणु का आयतन, तो देखिए परमाणु कैसा रहता है, गोल रहता है ना, गोला जैसा रहता है परमाणु, तो गोला यानी परमाणु का आयतन यानी गोला का आयतन, तो गोला का आयतन क्या होता है, चार भागा तीन पाई आर क्यू, ठीक है। यानी गोला का आयतन हो गया, परमाणु का आयतन चार भागा तीन पाई आर क्यू, ठीक है। अब देखिए जेड यानी जेड का मान कितना है, एक है, तो यहाँ पे जेड का मान एक रख देंगे, ठीक है। अब भागा घन का आयतन, तो घन का आयतन कितना होता है, एक क्यू, घन का आयतन कितना होता है, एक क्यू गुना सौ परसेंट, गुना सौ परसेंट, ठीक है। तो देखिए तो चार भागा तीन, अब देखिए पाई का मान आप रख लीजिए, पाई का मान रखिएगा तीन दशमलव एक चार, ठीक है। तो पाई का मान यहाँ पे रख लीजिए तीन दशमलव एक चार गुना एक भागा घन का आयतन कितना है, यानी एक क्यू, तो एक क्यू एक का मान कितना है, टू आर, तो यहाँ पे दो दूना चार, चार दूना आठ हो जाएगा कि नहीं, यानी जब भी दो को तीन बार गुना कीजिएगा तो आठ हो जाएगा, आर आर क्यू हो जाएगा, ठीक है।
गुना सौ परसेंट है, तो सौ परसेंट लिख देंगे। अब देखिए ये भाग में है, उधर जाएगा तो देखिए यहाँ पे देखिए भाग में है तो ये पलटेगा तो ऊपर चल जाएगा कि नहीं, तो आठ तिहाई चौबीस है, ये आर से आर कट जाएगा, आर नहीं लिखे हैं तो यहाँ पे लिख लीजिए आर क्यू, ठीक है, आर से आर ये कट जाएगा, ठीक है। अठारह के चौबीस गुना तीन दशमलव एक चार गुना सौ परसेंट, यानी जब भी scc का संकुलन क्षमता लिखाएगा ना वह परसेंट में लिखाएगा, ठीक है। तो देखिए छह चौका चौबीस यानी छ छह चौका चौबीस यानी छह मरतबे यह कट जाएगा। अब देखिए अब देखिए ये दो जीरो है ना, यहाँ पे दो जीरो है तो दो जीरो से इसमें गुना कीजिएगा तो ये दशमलव हट जाएगा, तो तीन दशमलव तीन एक चार यानी तीन सौ चौदह हो जाएगा, ठीक है, भागा छ। अब तीन सौ चौदह में छ से गुना भाग दीजिएगा तो कितना होगा, छ पंजे तीस, एक हुआ तो चौदह, तो छ दूना बारह, छ दूना बारह, अब दो बचा तो दशमलव यानी बीस हो जाएगा तो छत्री अठारह, ठीक है, छत्री अठारह, ठीक है। अब देखिए बावन दशमलव तीन आ गया तो यहाँ पे देखिए scc का संकुलन क्षमता यही होता है बावन दशमलव तीन, ठीक है। देखिए जब भी आपको ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि scc का संकुलन क्षमता कितना होता है तो बावन दशमलव तीन होता है। अगर सब्जेक्टिव में पूछेगा दो नंबर में तो आप ऐसे ही संकुलन क्षमता निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो अब आपको हम बताते हैं bcc का संकुलन क्षमता निकाल। तो देखिए जिस सूत्र से हम scc का संकुलन क्षमता निकाले थे उसी सूत्र से हम bcc का भी संकुलन क्षमता निकालेंगे। जो वह सूत्र था संकुलन क्षमता बराबर परमाणु का आयतन भागा घन का आयतन गुने जेड गुना सौ परसेंट। यानी परमाणु का आयतन के मतलब क्या होता है, यानी गोला, यानी गोल परमाणु रहता है कि ना, यानी गोला का आयतन। तो गोला का आयतन कितना होता है, चार भागा तीन पाई आर क्यू गुना जेड, तो जेड लिख लीजिएगा गुना सौ परसेंट, तो सौ परसेंट, ठीक है। या अब घन का आयतन, तो घन का आयतन कितना होता है, ए क्यू यानी भुजा के क्यू, तो ए क्यू यहाँ पे लिख लीजिएगा। तो देखिए जब भी आप bcc का संकुलन क्षमता निकालिएगा तो दो बात इसमें भी याद रखिएगा कि जेड बराबर आपको दो रखना है और यहाँ पे ए बराबर फोर are भागा रूट तीन, यानी जेड बराबर आपको दो रखना है, ए बराबर फोर are भागा रूट तीन रखना है। तो इसमें रख लीजिए। तो देखिए चार भागा रूट तीन, यहाँ पे पाई का मान रख लीजिएगा तीन दशमलव एक चार, तो यहाँ पे रख लीजिए पाई का मान तीन दशमलव एक चार गुना आर क्यू, तो आर क्यू। अब जेड का मान कितना है, जेड का मान दो है तो दो रख लीजिएगा गुना सौ परसेंट, ठीक है। अब देखिए ए क्यू यानी ए का मान कितना है, तो देखिए ए क्यू का मान अब रख लेना है फोर आर रूट तीन, तो यहाँ ए का मान रख लीजिए फोर आर रूट तीन का होल क्यू, ठीक है, फोर आर भागा रूट तीन का होल क्यू, ठीक है। अब इसे हल कीजिएगा तो देखिए चार है यहाँ दो है तो चार दूना आठ हो जाएगा गुने तीन दशमलव एक चार गुने आर क्यू गुना सौ परसेंट, तो सौ परसेंट लिख लीजिएगा। अब देखिए तीन, अब देखिए चार को तीन बार गुना कीजिएगा तो कितना होगा, चार दो चार चौका सोलह, सोलह चौका चौसठ, चौसठ आर क्यू. अब देखिए रूट तीन है ना, यानी रूट में तीन है तो इसे तीन बार गुना कीजिएगा ना, तीन गुने तीन गुने तीन, ठीक है। तो तीन तीन नौ, तो नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन, तो एक तीन बाहर चलाएगा, आ जाएगा कि नहीं, एक तीन रूटे में रहेगा। तो यहाँ पे कर लीजिए आठ गुने तीन दशमलव एक चार गुने आर क्यू गुना सौ परसेंट तीन चौसठ आर क्यू तीन रूट तीन, ठीक है, यानी तीन रूट तीन, एक यानी तीन बाहर आएगा आ जाएगा, एक तीन अंदर ही रहेगा, ठीक है। तो देखिए एक दो तीन चार यानी चार कंडीशन है, तो अब ये पलटेगा तो ये ऊपर चल जाएगा, ये इसमें चल जाएगा, आ जाएगा कि नहीं। तो देखिए पलट के हम दिखाते हैं आपको। तो आठ गुने तीन दशमलव एक चार गुने आर क्यू, तो देखिए ये ऊपर चल जाएगा कि नहीं, तीन रूट तीन यानी तीन रूट तीन गुना सौ परसेंट भागा तीन गुने चौसठ आर क्यू, ठीक है। तो देखिए अब इसे काटिएगा तो एक आर से आर कट जाएगा, नहीं आर क्यू से आर क्यू कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, आठ अठाई चौसठ कट जाएगा। अब देखिए यह भी कट जाएगा, यहाँ परसेंट में है ना तो परसेंट पे लिख लीजिए। तो इसे काटिएगा तो दो बार में कटेगा, चार बार में ये पचास हो जाएगा, ये दो से काटे दो, ये पच्चीस हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? यहाँ पे हम आपको लिख के दिखा देते हैं। तो देखिए अब क्या क्या बचा, तीन दशमलव एक चार गुने ये रूट बचा है रूट तीन, तो रूट तीन का मान रख लीजिए एक दशमलव सात तीन दो, यानी रूट तीन का मान होता है एक दशमलव सात तीन दो, तो यहाँ रख लीजिए एक दशमलव सात तीन दो गुने पच्चीस, यानी पच्चीस बचा है कि नहीं, यहाँ लास्ट में है पच्चीस, तो पच्चीस रख लीजिएगा भागा दो, ये दो है यानी भाग में दो है तो दो रख लीजिएगा। आप देखिए इतना इतना में गुना कीजिएगा, तीन दशमलव एक चार गुने एक दशमलव सात तीन दो गुने पच्चीस में इतना से गुना कीजिएगा तो, तो कितना आएगा, गुना कर लीजिए। तो देखिए इतना में इतना से गुना कीजिएगा तो आएगा एक सौ पैंतीस दशमलव नौ छः दो, ठीक है। अब भागा दो, यानी दो से आपको भाग देना है तो दीजिए भाग दो, छः दूना बारह एक गया, यानी छः दूना बारह एक तेरह, तो सात दूना चौदह और दशमलव नौ छः पाँच सात इसी तरह आएगा, ठीक है। यानी इसे अड़सठ परसेंट हम मान लेते हैं, अड़सठ परसेंट, ठीक है। यानी परसेंट में है तो यहाँ पे परसेंट हम लगा देंगे। तो bcc का संकुलन क्षमता अड़सठ परसेंट होता है, आपको याद रखना है कि ऑब्जेक्टिव में पूछेगा bcc का संकुलन क्षमता कितना होता है तो अड़सठ परसेंट होता है। अगर दो नंबर या तीन नंबर या पांच नंबर में पूछेगा तो आपको ऐसे ही निकाल लेना है, ठीक है। तो अब हम आपको बताते हैं fcc का संकुलन क्षमता निकालने का, ठीक है। तो देखिए fcc का भी हम संकुलन क्षमता निकालेंगे तो वही सूत्र से हम fcc का भी संकुलन क्षमता हम निकालेंगे। तो देखिए Z बराबर इसमें हमको चार रखना है, Z बराबर चार रखना है, A बराबर टू रूट टू आर रखना है, ठीक है। तो देखिए वह सूत्र क्या था, चार भागा तीन पाई आर क्यू गुना जेड गुना सौ परसेंट, ठीक है। यानी संकुलन क्षमता को हम छोटका एन से सूचित करते हैं तो यहाँ पे छोटका एन लिख देते हैं, ठीक है। तो देखिए fcc को भी हम H C P, F C, F C C को हम एच सी पी भी बोलते हैं या इसे scc भी हम बोलते हैं, ठीक है। यानी इसका दो और नाम है, ये दोनों आपको याद रखना है कि fcc का दो और नाम है, ठीक है। तो देखिए अब भागा ए क्यू होता है ना, तो ए क्यू का स्थान पे इतना हम रख देंगे दो रूट दो आर क्यू, ठीक है। अब देखिए इसे हल करते हैं, चार भागा तीन पाई आर क्यू गुने जेड, यानी जेड के स्थान पर चार रखना है, यानी जेड का मान कितना है चार है, तो चार रख दीजिए गुना सौ परसेंट भागा ये यानी देखिए दो को जब तीन बार गुना कीजिएगा तो आठ हो जाएगा, यानी रूट आठ, ये फिर यहाँ पे दो है तो दो का गुना कीजिएगा तो आठ हो जाएगा, रूट आठ गुने आर क्यू, ठीक है। अब देखिए आगे, यानी चार भागा तीन, यानी पाई का मान आपको याद होगा तीन दशमलव एक चार, यानी पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखना है गुने चार गुना सौ परसेंट, ठीक है। अब देखिए ये भाग में है, ऊपर पलटेगा तो यहाँ पे चला गया कि नहीं, इसमें गुना में, तो यहाँ पलट लीजिए आठ। अब देखिए ये आठ को आप रूट से निकालिएगा तो कितना दो रूट दो हो जाएगा कि नहीं, यानी दो रूट दो, ठीक है, गुना आर, आर क्यू, आर क्यू इसमें का कहाँ गया, यहाँ पे लिख लीजिए आर क्यू, ठीक है। तो देखिए आर क्यू से आर क्यू ये कट जाएगा, कट जाएगा, अब ये भी कट जाएगा, चार दूना आठ, ठीक है, दो दूना चार कट जाएगा, फिर यहाँ पे दो बचा है, दो दूना चार कट जाएगा, कट गया कि नहीं। अब देखिए आगे, अब क्या क्या बचा, तीन दशमलव एक चार, अब क्या इसमें बचा है सौ, यानी सौ परसेंट भाग अब इस नीचे क्या बचा है तीन रूट दो, तीन रूट दो, तो तीन रूट दो लिख देना है। अब देखिए तीन दशमलव एक चार सौ से गुना कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे दो गो जीरो है ना, तो दो जीरो से ये दशमलव हट जाएगा, तो तीन एक चार यानी तीन सौ चौदह भागा तीन रूट दो, ठीक है। अब देखिए रूट दो का मान कितना होता है, रूट एक दशमलव चार एक, यानी रूट दो का मान एक दशमलव चार एक आपको रख देना है। तो देखिए यहाँ पे रख लीजिए तीन सौ चौदह भागा तीन गुने एक दशमलव चार एक, यानी इसे भाग दीजिएगा तो चौहत्तर परसेंट आपको आंसर चलेगा, यानी चौहत्तर परसेंट। FCC का संकुलन क्षमता कितना होता है, चौहत्तर परसेंट। FCC बोलिए या एचसीपी बोलिए या सीसीपी बोलिए, यानी इसका तीन गो नाम है, ठीक है। यानी FCC का कोई संकुलन क्षमता पूछेगा तो चौहत्तर परसेंट बताइएगा, या एचसीपी का पूछेगा या सीसीपी का पूछेगा तो चौहत्तर परसेंट ही आपको बताना है, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा हुआ लगा होगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।